बीच में khalistan मूवमेंट थोड़ा सा स्लो डाउन हो गया था, बट then pakistan के तरफ से काफी इसको सपोर्ट मिला। तो क्या आप इसके बारे में, because आपका एक थोड़ा, अ, you know एक एंटी टेररिस्ट का फ्रंट है, तो क्या pakistan का इन्वॉल्वमेंट इसमें था और अगर था तो किस कैपेसिटी में था?
देखो, pakistan को ये पता है कि मेरे साथ punjab लगता है और उसने punjab के अंदर नार्को टेररिज्म फैलाया।
हम्म,
उड़ता punjab एक पिक्चर बनी थी, हम पंजाबियों को नशेड़ी बताया गया, इसमें शक भी कोई नहीं, नशेड़ी बहुत बने। punjab के नौजवान बाहर विदेशों में चले गए, विदेशों में एक्सप्लॉइड हो गए, वहाँ पे khalistan मूवमेंट में उनको कुछ भी नहीं पता, शामिल हो गए।
हम्म,
और जितनी मूवमेंट कनाडा, अमेरिका या यूके में चलती है या जर्मनी, वह पीछे उसका pakistan isi है।
हम्म,
मोरा उनको बना दिया, पीछे वो है। अब तीन चार टेररिस्ट अभी pakistan में मारे गए, तो pakistan ने क्यों रखे?
हम्म,
क्या pakistan का कोई आदमी हमने रखा इधर? क्या कनाडा को रखा? को अमेरिका को नुकसान पहुंचाने वाला कनाडा को हमने रखा? नहीं, हमारा देश ये इजाज़त नहीं देता।
हम्म।
इसका मतलब isi चाहती है कि khalistan का मुद्दा उठाया जाए, उठाया जाए और हिंदुस्तान को डिस्टर्ब किया जाए।
सो pakistan की एक स्ट्रैटेजी रही है कि we will bleed India through a thousand cuts, तो वो उसी तरीके से वो छोटे-छोटे मुद्दे उठा रहे हैं, उसको बड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं।
लोगों, सोशल मीडिया का युग है, है ना, तो छोटी-छोटी चीज़ों को उठा देते।
हाँ।
जैसे किसान आंदोलन की आपने बात की, क्या किसान महाराष्ट्र में नहीं है?
हम्म,
क्या गुजरात में नहीं है? क्या केरला में नहीं है?
हम्म,
क्या तमिलनाडु में नहीं है? यूपी में नहीं है? किसान कहाँ नहीं है? हम ही किसान हैं। पूरे देश के कोने-कोने में किसान है।
राइट।
वहां से मूवमेंट क्यों नहीं उठती?
हम्म,
आपकी डिमांड क्यों है? आपकी डिमांड है तो आपके प्राइम मिनिस्टर बात कर रहे हैं, विज्ञान भवन में कीजिए, पर धमकी मत दीजिए कि हमारी बातें ना मानी तो हम पीएम को मार देंगे, हमारी बातें ना मानी हम होम मिनिस्टर को मार देंगे, हमने indira gandhi को मार दिया था, हम pakistan के बॉर्डर खोल के हम दिल्ली में कब्जा कर लेंगे। और आप छब्बीस जनवरी के दिन दिल्ली आके लाल किला पे कब्जा करने की कोशिश करते हैं।
हम्म,
गोली चले सरकार तब भी फंसे, नहीं चल, नहीं चलाए तब भी फंसे, नहीं चलाए तो pakistan कहता है हिंदुस्तान के ऊपर लाल किला पे तो खालिस्तानियों ने कब्जा कर दिया, news चला देता है, ठीक, चलाए तो सिखों पे अत्याचार हो गया। तो देश किसका है? तिरंगा झंडा किसका है? क्या मेरी, मैं सरदार हूं, पर मैं, मुझे पूछो मैं सरदार हूं पहले कौन हूं? मैं भारतीय हूं, मैं सरदार बाद में हूं। मेरे भारत की तरफ आंच आ जाए, मेरा हिंदुस्तान का पहला तिरंगा लाल किले का जो जवाहरलाल नेहरू ने सबने लहराया था, लाल बहादुर शास्त्री, बाबा साहब अंबेडकर, सरदार पटेल वहीं पे थे, वहां उस तिरंगे झंडे का अपमान हो जाए तो मेरे सिर पे पगड़ी, मैं चुप क्यों रहूं? मुझे विरोध करना चाहिए। क्यों नहीं विरोध हुआ?
चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे गुजरात हो, किसी जगह पे हो, सब जगह पे यही बात उठती रही। सरदारा ने फट्टे चक थे, सरदारा ने तो कमाल देखो कितनी दलेरी दिखा दी। जिन्होंने ये कहा वो गलत कहा। क्या पूरे हिंदुस्तान में कोई सरदार मेरे भाई है कि किसी को किसी ने नुकसान किया? क्या गुरुद्वारा साहब के अंदर सरदार कम hindu ज़्यादा जाता है, मुसलमान भी जाता होगा, ईसाई भी जाता होगा। जब हमें इज्जत मान सब देते हैं, हिंदुस्तान हमारा है, हमारे गुरुओं का है, तो जब तिरंगे झंडे का अपमान होता है, लाल किला में अपमान होता है, कनाडा में होता है, तो सिख समुदाय punjab में ना बोले, हिंदुस्तान में क्यों ना बोले? गुरुद्वारा साहब के अंदर सब सबको इकट्ठा करके कहे कि हम khalistan नहीं चाहते, हम भूखे नंगे pakistan पे पलने वालों के खिलाफ हैं, भारत हमारे गुरुओं का है, हमारा है। इतना कहने में भी तकलीफ है। जिस दिन हम कहना ये शुरू कर देंगे, ना गोली की जरूरत पड़ेगी, ना बम की, ना फौज की, ना पुलिस की। एटम बम की तरह लगेगा, सिर पे पगड़ी होनी चाहिए और गुरुद्वारे से आवाज आए कि देश हमारा है, हम पन्नू के खिलाफ हैं, ये भूखे नंगे pakistan के टुकड़ों पे पलने वाले, कहानी खत्म। को कहने को तैयार ही नहीं। ये बहुत बड़ा सवाल है। hindu बोलेगा तो फिरका परस्त है, hindu बोलेगा तो नफरत फैलाने वाला है, hindu बोलेगा तो आरएसएस का है, hindu बोलेगा तो bjp का है, तो सरदार मेरा भाई बोलेगा कोई नहीं, क्या हमारी पगड़ी पे शक नहीं करेंगे लोग? बातें कड़वी हैं, बातें बहुत मुश्किल है जो मैं बता रहा हूं। मेरे सिख भाइयों को तकलीफ जरूर होगी। होए, मैंने कह लेना मैं तो भारतीय हूं भाई, मेरी पगड़ी की शान ही तब है मैं देश देश का हूं। मैं कहूं मैं तो जी पहले सरदार हूं फिर मैं भारतीय हूं, ना, बिल्कुल नहीं। हमारे भारत को, भारत में हमारे गुरु साहबानों ने अपना जन्म लिया। गुरु गोबिंद सिंह महाराज पटना साहब जन्म लिया और आखिरी स्थान नांदेड़ साहब था उनका, महाराष्ट्र की धरती के अंदर। इतने बड़े देश हमारा और हम छोटी सोच पे पड़ गए।
हम्म।
जब khalistan के नारे लगते हैं कनाडा अमेरिका के अंदर या किसान आंदोलन के अंदर, punjab से बाहर के मेरे सिख भाई क्यों नहीं बोलते? hindu ने बोल दिया तू तो नफरत फैलाता है। क्यों भाई? तुम्हारे देश को तोड़ा जा रहा है भाई, हमारी पगड़ी पे दाग लग रहा है भाई, आप क्यों ना बोलो? आप कारोबार करते हो, आपको इज्जत मिलती है, आपको मान सम्मान मिलता है। आपको ये नहीं कहा जाता आप punjab से हो, आपको ये कहा जाता आप हिंदुस्तान के हो, तो गुरुद्वारा साहब में आप क्यों ना आवाज उठाओ? ये सवाल है। किसी सिख भाई को दिक्कत हो जाए शोर मच जाए, को दूसरे को दिक्कत तिरंगे झंडे को पैरों में रोदा जाए, उसके अशोक चक्र में खंजर कृपान मार दी जाए, ना वो मेरा फर्ज नहीं, मैं नहीं सहमत इससे। जिसने बुरा बनाना बनाए, जिसने गुस्सा करना करे, जिसने गोली चलानी चलाए, जिसने बम चलाना मेरे पे चलाए, कोई दिक्कत नहीं, देश के लिए है ना। पर राष्ट्र का गौरव अशोक चक्र के बीच में खंजर लगेगा, वो बिट्टे का सीना पार करता है। वो हर सिख के सीने पे पार करना चाहिए, hindu नहीं।
ना सिख मेरे भाई के, फिर मजा आएगा। नहीं लगेगा तो फिर khalistan की बात तो उठेगी, वो करेंगे और हम चुपके से तमाशा देखते रहेंगे। और आपसे अगर सवाल आप तो पूछूंगा आपके कि सारे सरदार तो ऐसे नहीं है, हर जगह से यही जवाब मिलता है, चुप रहना भी गुनाह है जनाब।
हम्म।
ये भारत हमारा है, यहाँ bhagat singh जैसे योद्धों ने फांसी के रस्से को चूमा है, यहाँ जलियांवाला बाग के अंदर hindu मुस्लिम सिख ईसाइयों ने सीना चौड़ा करके गोलियां बम खाए हैं। ये हमारा भारत है।
आज़ादी की लड़ाई सबने साथ मिलके लड़ी है।
आज़ादी लड़ाई, म-, काला पानी के अंदर सबसे ज़्यादा सिखों ने वहाँ पे जेल काटी है। सिख, सिख लोगों ने बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। उनके कर्म थे, हमारे कर्म क्या हैं, हम क्यों ना बोलें?
हम्म।
यह सवाल है, हम क्यों ना बोलें? अब कहते हैं जी अब सोशल मीडिया का युग है, आप उसमें स्टेटमेंट दो, लिख के भेजो, आज़ाद विचारधारा लिख के भेजो कि ये हमारे गुरुओं का देश है, ये देशद्रोही हैं पन्नू जैसे लोग, देश को तोड़ने वाले khalistani देश के गदार हैं, ये हम इनके खिलाफ हैं। हमारे गुरु यहाँ थे, हमारे गुरुओं ने मजलूमों की रक्षा के लिए कुर्बानी दी थी, मजलूमों के लिए कुर्बानी दी, hindu के लिए, मुसलमान के लिए, ईसाई के लिए कुर्बानी दी। मजलूम में हर धर्म मजहब का व्यक्ति आता है। हमारा धर्म किसी को मारना नहीं सिखाता। अवल अल्लाह नूर पाया कुदरत के सब बंदे, गुरु नानक देव जी ने कहा था, मानस की जात सब एक ही पहचान, सब जात एक ही है। हमारे गुरुओं ने वह, उनके कर्म थे, तुम्हारे कर्म आज के लोगों को क्या हैं?
हम्म।
ये सवाल है। हम उनके कर्मों का खा रहे हैं। ये जो पगड़ी है ना, हम पापी हैं, हम गुनाहगार हैं, हम पगड़ी पहनने के काबिल नहीं हैं, क्योंकि हमारा धर्म बड़ा पवित्र धर्म माना जाता है। कुर्बानी शहादतों तपो जपो का कर्म। हमें तो मुफ्त में पगड़ी मिल गई, हमने क्या किया जी जिंदगी में?
हम्म।
हमें मुफ्त में पगड़ी मिल गई और हम किसी का हाथ काट देते शंभू बॉर्डर पे निहंग सिंह का पहनावा पहन के। कभी कोरोना काल के अंदर पटियाला के अंदर किसी पुलिस वाले का हाथ काट देते हैं, कभी अमृतपाल जैसे लोग किसी पुलिस स्टेशन में गुरु ग्रंथ साहब लेके घुस जाते हैं, कभी punjab के अंदर हरमंदर साहब में घुस करके किला बना के छत्तीस हजार लोगों का बेगुनाह लोग कत्लेआम कर देते हैं। ये थोड़ा हमारे गुरुओं ने सिखाया था। बोले कौन? बेगुनाहों का कत्ल करने वाले भिंडरा वाले को कहते हैं संत जरनैल सिंह भिंडरा वाला। अब करे क्या, कौन किससे मत्था मारे, कौन किससे लड़े? क्या आने वाले टाइम पे तीस पैंतीस साल के बाद हमारे पुराने गुरुद्वारा हटके का भिंडरा वाले के गुरुद्वारे बनेंगे? अपनी आंखों के सामने देखा छत्तीस हजार लो-, छत्तीस हजार लोगों का कत्लेआम उनकी गलतियों से होते हुए, चौरासी के दंगे हुए, indira gandhi को मार दिया गया। तो बहुत बड़े प्रश्न और बहुत बड़े सवाल हैं। हम लोग सब जिम्मेदार लोग, पॉलिटिशियन, धर्म के ठेकेदार, जिम्मेदार लोग, हम अपनी जिम्मेदारियों से भागते जा रहे हैं। बस हमारा वक्त जिंदगी का गुजर जाए, क्या होगा हमें लेना देना नहीं, हमारा वक्त गुजर रहा है।
हम्म।
भारत माँ जाए भाड़ में तुम्हें अकेला छोड़ दिया। ये फर्क है हमारे दिल के अंदर। हम शोर जरूर मचाते हैं, हम ये हैं वो हैं, हम ये करते वो करते।
हाँ, स्टेटस डाल देते हैं।
भारत तेरा वैभव अमर रहे माँ, हम दिन चार रहे ना रहे ना।
हम्म।
भारत माँ, पूरी दुनिया में कोई देश है जिसके आगे माँ लगता है? भारत देश है जिसके आगे माँ लगता है, जिसके अंदर गुरुद्वारा, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा अपनी आंचल में समा के रखे हैं। ये वो भारत है। हमें भारत माँ कहने से तकलीफ होती है, हम वंदे मातरम कहने से तकलीफ होती है।
हम्म।
अगर वंदे मातरम कहने से शर्म आती है, भारत माता की जय कहने से शर्म आती है, तो फिर क्या फिर इस देश के साथ धोखा नहीं कर रहे?
वफादारी कैसे निभाएंगे?
नहीं, तिरंगा झंडा पढ़ लो, वाई मकसद, सोच।
हम्म।
अब मेरे से कोई सवाल पूछता है ना, इतने बम चले, इतनी गोलियां चली, पहला हमला कब होता हुआ? हम फख्र से कहते हैं पहला हमला आज़ादी के तिरंगे झंडे की रक्षा करते हुए 82 में चला। 82 में कितने वर्ष हो गए उस वक्त फिर आज़ादी की रक्षा की जंग शुरू हुई। मैं नहीं, उसने कृपा की मेरे पे। मैं कौन हूं? मैं तो बोनस की जिंदगी, मैं तो मर चुका, मेरे शरीर में लोहा है, मैं तो बोनस की जिंदगी जीता हूं, मैं तो मर चुका, मैं तो तमाशा देख रहा हूं, अच्छा भी बुरा भी। bhagat singh जी की सोच तो ऊपर रोती होगी ना, तड़पती होगी रूह आत्मा उनकी, ये जो देश को तोड़ने की बात करते बांग्लादेश बनाएंगे, मैं तो मर के बच के बोनस की जिंदगी में देख रहा हूँ। वो कोई बोलने वाला नहीं, कोई जवाब देने वाला नहीं, ना वो मीडिया रहा, मीडिया भी वो नहीं रहा ना, सिस्टम कोलैप्स हमने कर दिया, हमें जिम्मेदार है।
राइट, कोलैप्स। सो सर, लाइक आपने जो बात बोली वो एकदम सही है। आज के टाइम पे भी जो वो देशभक्ति की भावना है, आज लोग स्टेटस लगा देंगे, ये सब कर देंगे, जो शोर शराबा है वो हो जाएगा, बट जो अंदर से भावना है देशभक्ति की। अगर आपको ये क्लिप पसंद आई तो पूरे पॉडकास्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Indulge and enjoy.